स्टूडेंट्स, हम Ac generator की इंड्यूस्ड ईएमएफ और जो इंड्यूस्ड करंट है उसकी दो इक्वेशन हमने डिराइव की है। ये देखिए, induced current at any angle वो आप मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ से किस तरह रिलेट करते हैं, EMF at any angle and EMF at 90। जब दोनों तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो तो फिर इसको हम मैक्सिमम से लेकर डिनोट करते हैं, जैसे कि ऊपर हमने एक्सप्लेन किया। इसी तरह जो इंड्यूस्ड करंट है वो हम मैक्सिमम करंट के साथ किस तरह रिलेट करते हैं, ये उसका इक्वेशन है। अब आप इसको in terms of angular velocity और फ्रीक्वेंसी भी ले सकते हैं। जिस तरह कि हमने देखा था कि अगर आप एंगुलर वेलोसिटी की जो डेफिनेशन है वो देखें, एंगुलर वेलोसिटी उसको हम यू भी डिफाइन करते हैं, हमारे पास है 2 पाई डिवाइडेड बाय टी। अब देखिए ये एक सर्कल आप कंसिडर कर लें, एक स्मॉल सर्कल कंसिडर कर ले, यहाँ से फॉर एग्जांपल ये एक्स एक्सिस इसको ले लें, इसको डिवाइड करता हूँ फोर पार्ट्स में, ये एक्स एक्सिस है, यहाँ से एक पॉइंट स्टार्ट करता है, सपोज देखिए यहाँ पर रोटेट करता है यू, ये आ गया 90 डिग्री उसने कवर की, इसी तरह यहाँ पर आ गया ये 180 डिग्री, तो ये इस 180 डिग्री को हम किससे शो करते हैं, पाई से, और इसी तरह जब वापस आएगा अपनी पोजीशन पर ये एक और पाई उसने कवर की, सो 2 पाई एक्चुअली उसने ये डिस्प्लेसमेंट कवर किया होगा। ये जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है उसको हम इस फॉर्म में लिखते हैं 2 पाई फॉर्म में, और जो इसने टाइम लिया होगा एक कंप्लीट रोटेशन के लिए उसको हम कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। ये इसका एक्चुअली उसी तरह आ जाएगा जिस तरह का टाइम पीरियड है, तो हम इसको यूं लिख सकते हैं omega is equal to 2 pi by T, या आप इसको यूं भी लिख सकते हैं चूंकि 1 ओवर टी जो है वो एक्चुअली इक्वल होता है फ्रीक्वेंसी के, 1 over T, 1 over T is actually equal to frequency. So यहाँ पर 1 ओवर टी की जगह अगर आप फ्रीक्वेंसी की वैल्यू पुट कर ले तो यह आ जाएगा omega is equal to 2 pi, 2 pi, 1 over T की जगह एफ पुट कर ले सो 2 पाई एफ आ जाएगा, यानी ओमेगा की जगह आप इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी ये वैल्यू भी पुट कर सकते हैं। सो जो ऊपर वाली वैल्यूज हैं दोनों वो कुछ इस फॉर्म में आ जाएगी, इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ उसकी वैल्यू आ जाएगी maximum EMF into sine of omega T है, तो ओमेगा की जगह आप ये वैल्यू पुट कर लें 2 पाई एफ, सो ये बन जाएगा 2 पाई एफ और टी, ये आ जाएगा in terms of frequency EMF की वैल्यू। और इसी तरह अगर आप इंड्यूस्ड करंट की वैल्यू निकालना चाहें तो इंड्यूस्ड करंट की वैल्यू आ जाएगी, इंड्यूस्ड, सॉरी इंड्यूस्ड करंट हम आई से डिनोट करेंगे, इंड्यूस्ड करंट जो कि इक्वल है Maximum current into sine of 2 pi f into T. ये अब देखिए जो ऊपर दो इक्वेशंस हमने डिराइव किए हैं वो actually in terms of angular frequency थे, और अगर आप इसको इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी लिखना चाहते हैं, एंगुलर वेलोसिटी थे सॉरी ऊपर, और ये है फ्रीक्वेंसी के टर्म्स में। सो ये मुख्तलिफ इक्वेशंस है जो हम मुख्तलिफ फॉर्म्स में यूज कर सकते हैं। इसका प्रिंसिपल हमने देखा Ac Generator का। अब देखिए इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो रोटेशन के साथ साथ किस तरह चेंज होता है वो हम इस फिगर से एक्सप्लेन करते हैं। ये फिगर आप कंसिडर कर लें। ये जो रेड आपको लाइंस नजर आ रहे हैं जो हम एरो से शो कर रहे हैं, ये एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड है, यानी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आप देख रहे हैं यहाँ पर वो है टुवर्ड्स द राइट। ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, इसके अंदर हमने ये कॉइल रखा हुआ है, ये कॉइल है, आप इसको देख सकते हैं। अब कॉइल जो है for example A B C D coil जो है वो फर्स्ट हमने परपेंडिकुलर रखा हुआ है टू द मैग्नेटिक फील्ड। तो अगर आप इसको रोटेट करते हैं, जब आप इसकी रोटेशन स्टार्ट करते हैं, देखें सपोज मैं इसको क्लॉकवाइज रोटेट करता हूं, जब मैं इसको क्लॉकवाइज रोटेट करूंगा तो देखिए ये वाला साइड जो है वो यूं रोटेट होगा इस डायरेक्शन में। तो अब देखिए जब ये इस यहां से आप इसको रोटेट करेंगे, ये वाला साइड यूं रोटेट होगा, तो ये साइड किस डायरेक्शन में जाएगा, अलोंग द फील्ड, यानी फील्ड भी इसी डायरेक्शन में है और हम इसकी रोटेशन भी इसी डायरेक्शन से स्टार्ट करते हैं, यानी अब कॉइल भी इसी डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, तो दोनों के दरमियान कितना एंगल आ रहा है, theta is equal to zero degrees, theta is equal to zero degrees. तो जब along the field charges movement करते हैं तो वहां पर कोई इफेक्ट वहां पर नहीं होगा उस पर, यानी एक्चुअली डिफ्लेक्शन नहीं होगी। सो इस केस में यहां पर जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो कितना है, वो है zero. Induced EMF is actually equal to zero. इस केस में जो ऊपर नीचे कॉन्फ़िगरेशन हमने देखा अलोंग द फील्ड जब आप इसको रोटेट रोटेशन उसकी स्टार्ट करते हैं तो देखिए वहां पर हमने ग्राफ पर भी इसको शो किया हुआ है, इंड्यूस्ड ईएमएफ इस पॉइंट पर जीरो है, ये आप देख रहे हैं। और जैसे जैसे आप इसको रोटेशन देते हैं, देखिए आपने सपोज 90 डिग्री पर इसको रोटेशन दे दी, सो कॉइल जो है वो यूं बन गया। ये कॉइल की नेक्स्ट जो हमारे पास स्टेज है, नेक्स्ट पोजीशन है उसकी। अब देखिए अब जब हम कॉइल को देखते हैं तो एक्चुअली उसका जो प्लेन है वो पैरेलल आ गया to the external magnetic field. तो अब इस केस में जब आप इसकी रोटेशन कंटिन्यू रखते हैं, देखें अब रोटेशन क्या होगी, रोटेशन उसी तरह होगी, लेकिन इसकी जो डायरेक्शन है इस कॉइल की, अब इसकी रोटेशन आप देखें यहाँ पर इस साइड की रोटेशन वो यूं होगी, यूं होगी, इस साइड की रोटेशन यूं होगी। सो इस केस में आप देखें मैग्नेटिक फील्ड जो है वो राइट साइड पर है और जो कॉइल की रोटेशन होगी यानी एक्चुअली जो उसकी मोशन होगी वो परपेंडिकुलर होगी टू द फील्ड। तो इसीलिए जब परपेंडिकुलर होगी तो हमने पढ़ा था कि वहां पर इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, मैक्सिमम। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इंड्यूस्ड ईएमएफ की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम है, जो कि आप इस ग्राफ से देख सकते हैं। ये वाई एक्सिस पर हमने इंड्यूस्ड ईएमएफ पुट किया हुआ है और एक्स एक्सिस पर एंगल्स हैं, रोटेटरी एंगल्स। तो देखें यहाँ पर इंड्यूस्ड ईएमएफ मैक्सिमम है। बिल्कुल इसी तरह जब आप 180 डिग्री पे इसको रोटेट करते हैं तो फिर उसी पैटर्न में आ जाएगा, फिर इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो होगा इस केस में, अलोंग द फील्ड या एंटी पैरेलल, पैरेलल दोनों केसेस में वो जीरो होगा। इसी तरह 270 पे फिर यहाँ पर, अम, 90 डिग्री होगा दोनों के दरमियान, फील्ड और इसके दरमियान, रोटेशन के दरमियान जो कॉइल है उसके दरमियान, सो फिर मैक्सिमम होगा। इसी तरह फिर 360 पे फिर जीरो हो जाएगा। तो इसी तरह जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसकी वैल्यू वेरी करती है, जो कि हमने यहाँ पर देखा। और जो 0 टू 90 डिग्रीज है, 0 टू 90 डिग्रीज, अब ये एक्चुअली क्या है, इस पूरे रोटेशन का फोर्थ पार्ट है। तो इसीलिए ये कितने टाइम में रोटेट करेगा, 0 टू 90 टी बाई फोर, यानी जो पूरा एक रोटेशन का टाइम है उसका फोर्थ पार्ट। इसी तरह जो, अ, टी बाई फोर से जब ये यहां तक जाएगा, यानी जो सेकंड पार्ट से 90 डिग्री से 180 तक, फिर टी बाई फोर होगा, सो टी बाई फोर प्लस टी बाई फोर, यहां तक ये टोटल टाइम कितना लेगा, टी बाई टू, यानी 0 से अगर हम कंसिडर कर ले 180 तक, ये 0 से 90 तक है और ये है 0 से लेकर 180 तक, यानी एक्चुअली हम टोटल टाइम की बात कर रहे हैं। इसी तरह फिर नेक्स्ट टी बाई टू, टी बाई फोर फर्स्ट में, टी बाई फोर सेकंड में, टी बाई फोर थर्ड में, तो इसके लिए 270 तक जो टोटल टाइम है, यानी 0 से लेकर 270 डिग्री तक जो टोटल टाइम ये लेगा वो कितना होगा, वो होगा थ्री टी डिवाइडेड बाय फोर। इसी तरह अगर आप 0 टू 360 टोटल टाइम कंसिडर कर ले, सो टी बाई फोर एक और इस, इसके साथ ऐड हो जाएगा 0 टू 360, तो टोटल टाइम इसकी क्या हो जाएगी, टी बाई फोर प्लस टी बाई फोर प्लस टी बाई फोर एंड प्लस टी बाई फोर, वो हो जाएगा एक, अ, मुकम्मल टाइम पीरियड आ जाएगा। सो ये इसकी टोटल टाइमिंग होगी जो हम रिलेट कर सकते हैं एंगल्स के साथ, और इसका ईएमएफ भी हमने देखा कि वो एंगल्स के साथ साथ किस तरह उसकी वैल्यू चेंज होती है।